फैट टू फेट हुई रितिक रोशन की भाणजी असमे साथ एली मा के साथ है रहती रितिक रोशन की बेहन सुनैना इन दिनों अपनी ट्रांसपॉर्मेशन की वज़े से सुर्खियों में है लंबे टाइम से वर्काउट कर रही सुनैना का वज़न करीब 140 किलो था उन्होंने मुंबई के एक हॉस्पिटल में बेरियाट्रिक सरजरी करवाई इसके बाद उनका वज़न 65 किलो हो गया वेसे सिर्फ सुनैना ही नहीं उनकी बेटी यानी रितिक की भाणजी ने सुरानिका ने भी अपनी काफी वज़न कम किया है मा और मामा से इंस्पायर होकर वे पहले की तुलना में काफी स्लिन हो गई है हाल ही में रितिक ने सुरानिका का एक पिक्चर शेयर कर इस ट्रांस पॉर्मेशन के बारे में बताया है दैश्रतिक की family के कई लगभग सभी members के बारे में लोगों को पता है लेकिन कम ही लोग उनकी भांजी सुरानिका रोषन के बारे में जानते हैं दैश्च सुरानिका US में पढ़ाई कर रही है वेसे सुरानिका अपनी माउसु नैना के साथ नहीं रहती है बलकि अपनी सवतेली मा सुनाली के साथ रहती हैं दैशरतिक की भान जी की अपनी सवतेली मा से अच्छी बॉंडिंग है और साथ ही वे रोशन फैमिली के भी काफी करीब हैं दैशलगभग 20 साल की सुरानिका की सिर्फ है सवतेली मा से ही नहीं बलकि बेहन से अच्छी सुनैना के पहले हस बैंड से बेटी सुरानिका दैश रितिक की बेहन सुनैना रोशन ने दो शादियां की उन्होंने पहली शादी बिजनेसमैन आशीश सोनी से की थी दोनों की शादी 8 साल चली और 2000 में दोनों अलग हो गए दैश दोनों की एक बेटी है जिसका नाम है सुरानिका सुनैना से अलग होने के बाद आशीश ने तीवी एक प्रेस सुनाली मलहोतरा से शादी कर ली सुराने का आशीश और सुनाली के साथ ही रहती है देश बता दे वहीं सुनैना ने आशीश से तलाक लेने के बाद विजनेसमेन मोहन नागर से शादी की